हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk की निचोड़ के इस वीडियो में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का चौवालीसवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी तैंतालीस पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। इस प्रकार से आपको मिलने वाले हैं पाँच हज़ार महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपको मिलने वाला है दोस्तों, जो कि राजस्थान के सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं, क्योंकि सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जामों के अंदर पूछे जा चुके हैं दोस्तों। अगर दोस्तों आपको डेली lucent rajasthan gk की वीडियो प्राप्त करनी है तो study read out channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, पवन की दिशा के समकोण पर बनने वाले बालू का स्तूप को कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट है, इन्हें अनुप्रस्थ बालू का स्तूप कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से आंतरिक जल प्रवाह का सर्वोत्तम उदाहरण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सांबर झील है, जो कि आंतरिक जल प्रवाह का सबसे उत्तम उदाहरण है। नेक्स्ट है, राजस्थान में बरखान या अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप पाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी स्थान पर, मतलब भालेरी, मेडा नदी की घाटी और सूरतगढ़, इन तीनों स्थानों पर पाए जाते हैं बरखान या अर्धचंद्राकार बालू के स्तूप। नेक्स्ट है, पश्चिमी मरुस्थलीय भूभाग में जनसंख्या का कितना प्रतिशत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चालीस परसेंट जो जनसंख्या है वह पश्चिमी मरुस्थलीय भूभाग में निवास करती है। नेक्स्ट है, निम्न में से पश्चिमी प्रदेश की लंबाई। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 640 किलोमीटर है पश्चिमी मरु प्रदेश की लंबाई। नेक्स्ट है, निम्न में से सामान्य ढाल से संबंधित सत्य कथन है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पूर्व से पश्चिम व उत्तर से दक्षिण की ओर है सामान्य ढाल। नेक्स्ट है, राजस्थान में पश्चिमी रेतीले मरुस्थल का कितना भाग बालू का स्तूपों से आच्छादित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, साठ परसेंट जो भाग है वह बालू का स्तूपों से आच्छादित है। नेक्स्ट है, राजस्थान में उदयपुर के गिरवा क्षेत्र की आकृति है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तस्तरी नुमा है गिरवा क्षेत्र की आकृति। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान की अरावली श्रेणियों के संबंध में नाल शब्द का अर्थ है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तंग रास्ता या दरा होता है नाल शब्द का अर्थ अरावली श्रेणियों से संबंध में। नेक्स्ट है, मध्यम अरावली क्षेत्र में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित चोटी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तारागढ़ चोटी है मध्यम अरावली क्षेत्र के अंदर सबसे ऊंची चोटी। सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर की ऊंचाई कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, 5650 फीट है सर्वोच्च शिखर गुरु शिखर की ऊंचाई। नेक्स्ट है, अरावली प्रदेश को कितने उप प्रदेशों में विभक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तीन उप प्रदेशों में विभक्त किया है अरावली प्रदेश को। नेक्स्ट है, राजस्थान का कौन सा भौतिक प्रदेश जल विभाजन का कार्य करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मध्यवर्ती अरावली प्रदेश करता है जल विभाजक का कार्य। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में हर्ष की पहाड़ियाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सीकर जिले में स्थित है हर्ष की पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में नाग पहाड़ियाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अजमेर जिले में स्थित है नाग पहाड़ियाँ। नेक्स्ट है, कर्नल टोड ने राजस्थान में अरावली को संतों का शिखर कहा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो गुरु शिखर की चोटी है उसको कहा है संतों का शिखर। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शेर है दूसरी सबसे ऊंची चोटी अरावली की। नेक्स्ट है, राजस्थान में अरावली पर्वतमाला की कितने प्रतिशत लंबाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अस्सी परसेंट जो अरावली पर्वतमाला की लंबाई है वह राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है, निम्न में से राजसमंद जिले में कौन सी पर्वत चोटी स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जरगा पर्वत चोटी स्थित है राजसमंद जिले में। नेक्स्ट है, राजस्थान का कौन सा भू आकृतिक भाग सबसे कम क्षेत्र में विस्तृत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अरावली पर्वतीय प्रदेश जो भूभाग है वह सबसे कम क्षेत्र में विस्तृत है। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य का कौन सा नगर तस्तरी नुमा बेसिन पर बसा हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उदयपुर नगर बसा हुआ है तस्तरी नुमा बेसिन पर। नेक्स्ट है, निम्न में से भोमट है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो डूंगरपुर का अगम्य क्षेत्र है उसे भोमट कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में अरावली श्रृंखला की समुद्र तल से औसत ऊंचाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 930 मीटर है औसत ऊंचाई अरावली श्रृंखला की समुद्र तल से। नेक्स्ट है, निम्न में से अरावली पर्वतमाला का विस्तार सबसे कम राजस्थान के किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अजमेर जिले में है सबसे कम विस्तार अरावली पर्वतमाला का। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में पर्वत शिखर स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, सीकर जिले में स्थित है रघुनाथ पर्वत राजस्थान में। नेक्स्ट है, निम्न में से अरावली पर्वतमाला में स्थित राजस्थान के जिलों की संख्या कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अठारह जिलों के अंदर स्थित है अरावली पर्वतमाला राजस्थान के। अरावली पर्वत राजस्थान राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पर विस्तृत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नौ परसेंट भूभाग पर विस्तृत है अरावली पर्वत राजस्थान के। नेक्स्ट है, निम्न में से अरावली पर्वत की स्थिति है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व तक है अरावली पर्वत की स्थिति। नेक्स्ट है, किस नदी के प्रवाह क्षेत्र को राजस्थान में छप्पन का मैदान कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो माही क्षेत्र का प्रवाह क्षेत्र है उसे छप्पन का मैदान कहते हैं। नेक्स्ट है, है निम्न में से राजस्थान में आंतरिक जल प्रवाह की नदी नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो खारी नदी है वह आंतरिक जल प्रवाह की नदी नहीं है। इसके अलावा घग्गर, बांडी और कांकनी ये तीनों ही आंतरिक जल प्रवाह वाली नदियां हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से चूरू जिले में प्रभावित होने वाली नदी है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं, मतलब चूरू जिले में कोई भी नदी नहीं बहती। चूरू और बीकानेर दो राजस्थान के जिले हैं जहां पर कोई भी नदी नहीं बहती है। नेक्स्ट है, निम्न में से जोजड़ी व सुकड़ी नदी किसकी सहायक नदियां हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लूनी नदी की सहायक नदियां हैं जोजड़ी और सुकड़ी। नेक्स्ट है, राजस्थान में बनास नदी का उद्गम स्थल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो खमनोर की पहाड़ियां हैं वह बनास नदी का उद्गम स्थल है राजस्थान में। नेक्स्ट है, राजस्थान में खारे पानी की सर्वाधिक झीलें किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नागौर जिले में स्थित है खारे पानी की सबसे ज़्यादा झीलें। नेक्स्ट है, राजस्थान में चंबल नदी का प्रवेश सर्वप्रथम किस जिले में होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चित्तौड़गढ़ जिले में होता है सबसे पहले चंबल नदी का प्रवेश। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पश्चिमी बनास नदी गिरती है अरब सागर में। नेक्स्ट है, निम्न में से कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, माही नदी है जो कर्क रेखा को दो बार पार करती है। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान राज्य की बारहमासी नदियां हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चंबल और माही नदियां हैं जो कि बारहमासी नदियां हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कावोद झील राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जैसलमेर जिले में स्थित है कावोद झील राजस्थान में। नेक्स्ट है, निम्न में से अनूप सागर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बीकानेर जिले में स्थित है अनूप सागर राजस्थान के। नेक्स्ट है, भारत में खारे पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील सांबर झील किस जिले में अवस्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जयपुर जिले में स्थित है दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील जिसका नाम है सांबर झील। नेक्स्ट है, निम्न में से नवलखा झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बूंदी जिले में स्थित है नवलखा झील। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो पार्वती नदी है वह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। नेक्स्ट है, इनमें से रम्मत क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चित्रकला शैली का नाम है रम्मत। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में खारे पानी की झील है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लूणकरणसर जो झील है वह खारे पानी की झील है। नेक्स्ट है, निम्न में से खंबात की खाड़ी में जल ले जाने वाली नदी है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, माही नदी है जो अपना जल खंबात की खाड़ी तक ले जाती है। नेक्स्ट है, निम्न में से सोम नदी किसकी सहायक नदी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, माही नदी की सहायक नदी है सोम नदी। नेक्स्ट है, निम्न में से चंबल नदी का उद्गम स्थल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जानापाव की पहाड़ियाँ मध्य प्रदेश है चंबल नदी का उद्गम स्थल। नेक्स्ट है, निम्न में से चंबल नदी राजस्थान के किन जिलों से नहीं गुजरती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, झालावाड़ जिले से नहीं गुजरती है चंबल नदी। इसके अलावा धौलपुर, कोटा, चित्तौड़गढ़ इन तीनों जिलों से होकर गुजरती है चंबल नदी। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में चूलिया जलप्रपात किस नदी पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चंबल नदी पर स्थित है चूलिया जलप्रपात।
नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान की बारहमासी नदी कौन सी है? तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो बनास नदी है वह बारहमासी नदी है राजस्थान की। नेक्स्ट है, जीवन धारा योजना किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सिंचाई हेतु कुओं के निर्माण से संबंधित है जीवन धारा योजना। नेक्स्ट है, निम्न में से भाखड़ा नांगल बांध का पानी किसे नहीं मिलता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दिल्ली को नहीं मिलता है भाखड़ा नांगल बांध का पानी। इसके अलावा हरियाणा, पंजाब, राजस्थान इन तीनों राज्यों को मिलता है। नेक्स्ट है, गंग नहर से सर्वाधिक सिंचाई राजस्थान के किस जिले में होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गंगानगर जिले में होती है गंग नहर से सर्वाधिक सिंचाई। नेक्स्ट है, माही परियोजना से राजस्थान राज्य के कितने जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दो जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हुई है माही परियोजना से। नेक्स्ट है, माही नदी पर कनाडा बांध निर्मित किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में निर्मित किया गया है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे अधिक सिंचाई किन जिलों में होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ जिलों में होती है सबसे ज़्यादा सिंचाई। नेक्स्ट है, राजस्थान में नहरों द्वारा सिंचाई कितने प्रतिशत होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इकतीस पॉइंट जीरो नौ परसेंट होती है नहरों के द्वारा सिंचाई। राजस्थान में कुओं तथा नलकूपों के द्वारा कितने प्रतिशत सिंचाई होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो छियासठ पॉइंट पाँच चार जो परसेंट भाग है उस पर कुओं और नलकूपों के द्वारा सिंचाई होती है। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान की इंदिरा गांधी नहर के प्रणेता कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Shri Kanwar Sen थे इंदिरा गांधी नहर के प्रणेता। नेक्स्ट है, निम्न में से इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल राजस्थान में कहाँ से है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Harike barrage बांध से है इंदिरा गांधी नहर का उद्गम राजस्थान में। नेक्स्ट है, भारत की भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Bhakra Nangal परियोजना है सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना। नेक्स्ट है, पांचना सिंचाई परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी में स्थित है पांचना सिंचाई परियोजना। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान राज्य में मिट्टी से बना बांध कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पांचना बांध है, जो कि मिट्टी से बना बांध है। नेक्स्ट है, भाखड़ा नांगल परियोजना का हिस्सा राजस्थान में कितना प्रतिशत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पंद्रह पॉइंट दो दो परसेंट है राजस्थान का हिस्सा भाखड़ा नांगल परियोजना में। नेक्स्ट है, निम्न में से पोंग बांध राजस्थान में किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी व्यास नदी पर बनाया गया है पोंग बांध राजस्थान में। नेक्स्ट है, मेजा बांध राजस्थान में कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कोठारी नदी पर बनाया गया है मेजा बांध। नेक्स्ट है, माही नदी की सहायक नदियां हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चाप, ओराई, एरन, एराव, ये चारों नदियां हैं माही नदी की सहायक नदियां। नेक्स्ट है, निम्न में से साबरमती की सहायक नदियां हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मानसी, वाकल, हतमती, ये तीनों ही सहायक नदियां हैं साबरमती नदी की। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में झरने से सिंचाई की जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बांसवाड़ा क्षेत्र में की जाती है झरने से सिंचाई कार्य। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में मानसल परियोजना का मुख्य उद्देश्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उदयपुर शहर को पेयजल उपलब्ध कराना मुख्य उद्देश्य है मानसी वाकल परियोजना का। नेक्स्ट है, इंदिरा लिफ्ट सिंचाई योजना राजस्थान के किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सवाई माधोपुर जिले में स्थित है इंदिरा लिफ्ट सिंचाई योजना। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा बांध करौली जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, पांचना बांध स्थित है करौली जिले में। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे बड़ी व निरंतर बहने वाली नदी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए चंबल नदी है, जो कि सबसे बड़ी और निरंतर बहने वाली नदी है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी मध्य योजना झालावाड़ जिले से संबंधित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जो पांचना सिंचाई परियोजना है वह झालावाड़ जिले से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट है, भाखड़ा नांगल परियोजना कब प्रारंभ की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, प्रथम योजना के समय प्रारंभ की गई थी भाखड़ा नांगल परियोजना। नेक्स्ट है, पवन ऊर्जा के क्षेत्र में राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान राज्य का थर्ड स्थान है पवन ऊर्जा के क्षेत्र में। नेक्स्ट है, राजस्थान के क्षेत्रफल में प्रतिशत क्षेत्र में आंतरिक प्रवाह प्रणाली पाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, साठ पॉइंट दो परसेंट क्षेत्र में आंतरिक प्रवाह प्रणाली पाई जाती है राजस्थान में। नेक्स्ट है, निम्न में से चंबल नदी का प्राचीन नाम कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चरमवती है चंबल नदी का प्राचीन नाम। नेक्स्ट है, चंबल क्वेश्चन है, चंबल राजस्थान में कहाँ से प्रवेश करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चौरासीगढ़ से प्रवेश करती है चंबल नदी राजस्थान में। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में चंबल नदी का उद्गम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जानापाव की पहाड़ियां हैं चंबल नदी का उद्गम स्थल। नेक्स्ट है, राजस्थान में चूलिया जलप्रपात कौन सी नदी बनाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चंबल नदी बनाती है चूलिया जलप्रपात। नेक्स्ट है, निम्न में से चंबल की लंबाई कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नौ सौ छियासठ किलोमीटर है चंबल नदी की कुल लंबाई। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में वन की आशा कौन सी नदी को कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बनास नदी को कहा जाता है वन की आशा के नाम से। नेक्स्ट है, राजस्थान में पूर्णतः बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बनास नदी है, जो कि पूर्णतः बहने वाली सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में बनास नदी का उद्गम स्थल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, खमनोर की पहाड़ियां हैं बनास नदी का उद्गम स्थल। नेक्स्ट है, बेड़च नदी को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आयड़ के नाम से भी जाना जाता है बेड़च नदी को। नेक्स्ट है, राजस्थान में बेड़च बनास मेनाल का त्रिवेणी संगम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिंगोद के अंदर है बेड़च नदी, बनास नदी और मेनाल नदी तीनों का संगम। नेक्स्ट है, निम्न में से डेबर झील नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो जयसमंद झील है उसका नाम है डेबर झील। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सांभर झील है, जो कि सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। नेक्स्ट है, निम्न में से कच्छ की खाड़ी में कौन सी नदी गिरती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो पश्चिमी बनास नदी है वह गिरती है कच्छ की खाड़ी में। नेक्स्ट है, निम्न में से लूनी नदी का पानी कहाँ से खारा हो जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बालोतरा से खारा हो जाता है लूनी नदी का पानी। नेक्स्ट है, कौन सी नदी खंबात की खाड़ी में गिरती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, माही नदी गिरती है खंबात की खाड़ी में। नेक्स्ट, निम्न में से राजस्थान में बैराट की पहाड़ियों में कौन सी नदी निकलती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बाणगंगा नदी निकलती है बैराट की पहाड़ियों से। नेक्स्ट है, राजस्थान में मावट किसे कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो शीत ऋतु में राजस्थान में उत्तरी पश्चिमी चक्रवात से जो वर्षा होती है उसे ही मावट कहते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान में किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, श्री गंगानगर जिले में होता है सूर्य की किरणों का तिरछापन सबसे ज़्यादा। नेक्स्ट है, पश्चिमी विक्षोभों जिनसे शीतकाल में राजस्थान में मावट होती है का संबंध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भूमध्य सागर से संबंधित है। नेक्स्ट है, अरावली क्षेत्र में वर्षा का औसत कितना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अस्सी सेमी है वर्षा का औसत अरावली क्षेत्र में। नेक्स्ट है, राजस्थान में अधिकांश वर्षा किन पवनों से होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दक्षिणी पश्चिमी मानसून की पवनों से होती है अधिकांश वर्षा राजस्थान राज्य में।